पंचायत चुनाव की शुरुआत हो चुकी है। पंचायत चुनाव की सबसे खास बात यह होती है कि ज़मीन पर बैठकर आप ज़मीनी स्तर की समस्याओं को समझते हैं। इस वक्त हम करसो ग्राम में हैं और यहाँ के बेहद सुदूरवर्ती क्षेत्र पचलेवा में है। जंगलों से बीच होकर गुजर कर आप यहाँ पहुँचते हैं और तब आप समझते हैं कि कितना विकास का ज़रूरत है यहाँ पर। हमारे साथ जो इस वक्त मुखिया प्रत्याशी हैं, क्योंकि औरतें भी समान रूप से भागीदारी ले रही हैं और यही चुनाव की खूबसूरती होती है कि चाहे वो मर्द हो या औरत, समान रूप से उसको मौका मिलता है कि चुनाव में अपनी भागीदारी साबित करे। हमारे साथ इस वक्त महिला प्रत्याशी सुनैना देवी जी हैं और उनके बगल में वर्तमान के मुखिया शिव प्रसाद यादव जी हैं। इनसे बातचीत करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे कि क्या प्राथमिकता है, क्या कारण है जो ये फिर से चुनाव में उतर रहे हैं और आते के साथ ही क्या प्राथमिकताएं होंगी। सुनैना जी, चुनाव में उतर रही हैं, आपके पति मुखिया रह चुके हैं, आप जब मुखिया बनेंगी तो क्या प्राथमिकता होगी जब आप अपने क्षेत्र में मुखिया बन के आएंगे?
बिजली देंगे, सड़क देंगे,
ठीक है, हम्म,
मीडिया धन्यवाद देंगे, सड़क देंगे, बिजली देंगे, पानी समाधान देंगे,
ठीक है, धन्यवाद। हम्म, हम्म, हम्म,
दीदी लोग के सब रोज़गार देंगे,
अच्छा, तो जो पीछे महिलाएं हैं जो आपके साथ हैं और जो आपके साथ चल रही हैं, उन लोगों को क्या दीजिएगा?
सब ये देंगे, रोज़गार देंगे और क्या देंगे।
रोज़गार दीजिएगा। चलिए, ये समझ में आता है क्योंकि महिला सशक्तिकरण को लेकर रोज़गार का एक ऐसा मुद्दा है कि अगर आप किसी महिला को सशक्तिकरण करना चाहते हैं तो रोज़गार सबसे बड़ा मुद्दा होता है। इनके पति इनके बगल में बैठे हैं और वर्तमान के मुखिया हैं शिव प्रसाद जी। सात साल मुखिया रहे आप। ज़मीनी स्तर की जब समस्याओं की बात करते हैं तो आप अच्छे से समझते हैं और जानते हैं कि आपके क्षेत्र में क्या समस्या है, कितना विकास किया आपने और कितना छूट गया, क्या और आगे विकास करेंगे।
मैं तो धन्यवाद मीडिया बंधु को। जब पंद्रह में मैं मुखिया बना तो जो जिस ग्राम में बैठे हुए हैं वहाँ पे चलने का एक रोड नहीं था, बिजली नहीं था, वो सब पूरा किए। कोई कोई टोला में हमारा बिजली छूट गया है। अगर जीत जाने के बाद बिजली का पूर्ण काम करेंगे। और जो मेरा केल्हार मोड़ से पचलेवा तक जो मेरा जर्जर स्थिति में रोड है, फर्स्ट में उसको मैं काम करवाने का काम करूंगा। और जो गली हमारे छूटे हुए हैं उसको करने का काम करेंगे। और महिला को हम रोज़गार दिलाने का काम करेंगे। मनरेगा तहत चाहे जिस योजना लाने का हमको पड़ेगा उस योजना में महिलाओं को मैं रोज़गार दिलाऊंगा। और जो नली छूटा हुआ है उसको मैं बनाऊंगा। और हमारा एक और सोच है कि यहाँ मैं सिंचाई का व्यवस्था कराने का प्रयास करूँगा।
तो लक्ष्य बहुत ज़रूरी होता है, इन्होंने अपने लक्ष्य को बता दिया। अब निशाना साधने की बारी है, जब मौका देंगे तो ये उस पर निशाना साधेंगे। महिलाओं की बात की आपने, महिलाओं को रोज़गार देने की बात कही। एक और समस्या होती है जलमीनारों की, क्योंकि ऐसे मौसम में जलमीनार ख़राब हो जाते हैं तो सुचारू रूप से काम नहीं करते, तो बड़ी शिकायत होती है महिलाओं को दूर दूर से पानी लाना पड़ता है। तो क्या विधिवत ढंग से चलेगा जलमीनार?
जी, मैं जलमीनार लगाया हूँ। जलमीनार जो जब ख़राब हो जाने के बाद हम लोग सोचे कि अभी जो बिगड़ गया है उसको मरम्मती करा दें, लेकिन इसी बीच में हम लोग का आचार संहिता लग गया, मैं काम करा नहीं पाया। और जब तुरंत बन जाएँगे मुखिया, इसके बाद तुरंत मरम्मती करवाने का काम करूँगा।
लक्ष्य की बात ख़त्म, अब जितना उपलब्धि है, क्या सात सालों में आपने विकास किया है इसके बारे में बताइए। कितने आवास दिए, कितने राशन कार्ड बांटे, इस क्षेत्र को आपने मुखिया बन के क्या दिया?
फर्स्ट में जब मुखिया बने तो बिजली का काम किए हैं। यहाँ पे पहले बिजली नहीं था और यहाँ एक भी एक एक भी यहाँ पे पीसीसी नहीं था। मैं पीसीसी बनवाने का काम किया, नली बनवाने का काम किया और आवास प्लस में जितना हमको छूटे हुए थे हम जुड़वाने का सात सौ संतानवे आवास दिलवाए हैं और चार सौ पचासी पहले आवास था। मैं इतना दिलवाने का काम किया आवास के। और ये राशन कार्ड हमारे यहाँ बत्तीस सौ कुछ है, मेरा पंचायत में बत्तीस सौ कुछ है।
राशन कार्ड।
इतना राशन जो है समय समय पर मैं दिलवा दिलवाया, जब तक मुखिया में रहा समय समय पर वितरण करवाए हैं। कार्डधारियों को कभी मैं परेशानी भुगतने का ज़रूरी नहीं पड़ा। और ग्राम पचलेवा और झझवा के लोगों को हमारे सात किलो सात, सात किलोमीटर दूरी पर राशन मिलता था। वहाँ से कभी कभी मैं वहाँ से अपने तहत गाड़ी द्वारा पहुँचाने का काम किया, छतवा पचलेवा। मैं वहाँ उन लोगों को कष्ट देख के हमको बर्दाश्त नहीं हुआ, हम अपने गाड़ी से अपने किराए से इन लोगों को पहुँचाने का बराबर काम किए हैं।
तो बतौर मुखिया इन्होंने अपने आले से भी सब कुछ किया है, जितनी ज़रूरत और जितनी अहमियत ये से ये कर सकते थे इन्होंने किया है। अब अंतिम सवाल, किसानों की बात अगर नहीं करें तो बेमानी सी हो जाएगी। सिंचाई को लेकर बहुत सारी समस्या होती है और कृषि को लेकर, तो उसके लिए क्या सोच रखा है आपने?
सिंचाई के लिए यहाँ पे लगभग चालीस पचास ऊपर कूप को मैं निर्माण करा चुका हूँ और बन जाने के बाद फिर कूप का निर्माण कराऊँगा और ऐसा अगर कहीं बाँध बनवा कर अगर पानी दाबने का चक डैम बनाने का अगर जगह मिलेगा तो चक डैम बनाने का मैं प्रयास करूँगा।
ठीक है। हम्म। मतलब पूरा विजन रेडी है कि क्या क्या करना है?
जी, रेडी है।
पूरा रेडी करके रखा है।
सिंचाई के लिए तो एकदम भरपूर मैं काम करूँगा।
और बकरी व्यापार के लिए उनके व्यापार बकरी शेड गाय शेड ये सबसे तमाम जो चीज़ें होती हैं व्यवस्थाएँ होती हैं।
किसान हमारा खुशहाल रहें। कुछ कुछ गाय सेड भी बना चुके हैं हम।
अच्छा बना दिया
लगभग सौ, सवा सौ गाय सेड यहाँ पे पंचायत में बन चुका है।
आपने बनाया है।
जी, और जो छूटे हुए व्यक्ति को मैं बन जाने के बाद तुरंत काम करवाने का काम करूँगा।
ठीक है।
मैं शिव प्रसाद यादव, वर्तमान मुखिया, ग्राम पंचायत करसो से हमारे धर्मपत्नी सुनैना देवी इस वर्ष मुखिया पद के लिए खड़ी है। मैं सभी ग्रामीण जनताओं, माता एवं बहनों से मेरा आग्रह है कि आप लोग धर्मपत्नी सुनैना देवी को क्रमांक संख्या पाँच पर दुर्बेन छाप पर मोहर मारकर अपार मतों से आप लोग विजयी बनाएँ और आप लोगों का विकास करने में मैं पीछे नहीं रहूँगा। जितना बनेगा मैं विकास आप लोग के बीच करने का प्रयास करूँगा।